नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज हम बात करेंगे जिनसेंग के मदर टिंचर और उसके कुछ प्रैक्टिकल यूज़ की। तो आप यहाँ पर मेरे हाथ में देख रहे हैं, ये है जिनसेंग का मदर टिंचर। और जिनसेंग दोस्तों आज के समय में एक बहुत ही महत्वपूर्ण औषधि बन चुकी है, क्योंकि एलोपैथिक फार्मा कंपनियों के द्वारा बहुत सारी मल्टीविटामिन टैबलेट्स में जिनसेंग डाला जा रहा है। वहीं होम्योपैथी में जिनसेंग का मदर टिंचर बहुतायत में यूज किया जाता है होम्योपैथिक डॉक्टर के द्वारा। वहीं कई सारी होम्योपैथिक कंपनियां अपने जो टॉनिक बनाती है अल्फा अल्फा टाइप के, उसमें भी दोस्तों जिनसेंग को एक महत्वपूर्ण घटक के रूप में डाला जा रहा है। तो आखिर जिनसेंग इतना करामाती क्यों है, इस video में हम इसके बारे में बात करेंगे। दोस्तों जिनसेंग होम्योपैथिक जो मदर टिंचर है, जो आप मेरे हाथ में यहाँ पर देख रहे हैं, ये होम्योपैथी की एक ऐसी दवाई है जो, जैसा मान लो होम्योपैथी में जो महंगी महंगी दवाइयाँ आती है उसमें से एक दवाई होती है दोस्तों जिनसेंग का मदर टिंचर। जहां पर यदि हम एक कॉमन बात करें कि एक नॉर्मल दवाई का मदर टिंचर 30 एम एल का डेढ़ सौ रुपये के आसपास आता है, वहीं जिनसेंग मदर टिंचर जो होता है 30 एम एल तीन सौ से साढ़े तीन सौ रुपये के बीच में आता है। जिनसेंग मदर टिंचर जो होता है दोस्तों, इसके अंदर बहुत सारे विटामिन्स, मिनरल्स वगैरह होते हैं, जिसके कारण ये बहुत ज़्यादा अलग-अलग तरीके से इस्तेमाल में लाया जाता है। कुछ प्रैक्टिकल यूज़ की बात करें दोस्तों, तो जिनसेंग को हमने बहुत ज़्यादा प्रभावी पाया है हिचकी दूर करने के केस में। जब हमने क्लिनिक ओपन किया था तो शुरुआती अवस्था में हम क्या करते थे, कोई व्यक्ति यदि लगातार हिचकी लेने की शिकायत लेकर के आता था तो उसे मैकफास्ट दी जाती थी, लाइकोपोडियम, नक्स वोमिका, कार्बोवेजिटेलिस, नेट्रमफास, इस तरह की केवल और केवल पेट या गैस से रिलेटेड मेडिसिन दी जाती थी। कई सारे केस में सफलता मिलती थी, कभी-कभी नहीं मिलती थी। फिर हमने इसे शामिल किया हिचकी के केस में जिनसेंग के मदर टिंचर को। तो दूसरी मेडिसिन देते थे, साथ में हम जिनसेंग का मदर टिंचर यूज करते थे, तो हिचकी दूर करने में जो रिजल्ट थे दोस्तों, रिजल्ट का रेशो वो धीरे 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 बढ़ गया। इससे ये प्रूफ हुआ, जो बुक में भी लिखा है कि इसे हिचकी दूर करने के लिए भी यूज किया जाता है जिनसेंग के मदर टिंचर को। दोस्तों जिनसेंग का मदर टिंचर की यदि सर्वाधिक बात करें कि सबसे अधिक ये कहाँ पर यूज होता है, तो जो सब बुक में लिखा है और हमने प्रैक्टिकली भी देखा है कि ये दोस्तों मेंटल और फिजिकल दोनों वीकनेस को दूर करने के लिए दिया जाता है। यदि mental weakness की बात करें तो यदि कोई व्यक्ति है, यदि वो मानसिक रूप से कमजोर है, कमजोर का मतलब कि वो जो है वो इमोशनल प्रॉब्लम को जो है अपने ऊपर सही तरीके से उसको हैंडल नहीं कर पाता या स्ट्रेस को हैंडल नहीं कर पाता, तो ऐसे लोगों के स्ट्रेस से लड़ने के लिए या इमोशनल प्रॉब्लम के समय अपने आप को बैलेंस करने के लिए जिनसेंग का मदर टिंचर बहुत काम आता है। ये नर्वस सिस्टम को दोस्तों स्थिरता प्रदान करता है, जिसके कारण आप स्ट्रेस से काफ़ी प्रभावी ढंग से लड़ सकते हैं। ये यदि आपके सामने कोई इमोशनल दोस्तों कठिनाइयाँ आती है, आपको अचानक से व्यापार में हो गया कोई बड़ा घाटा हो गया, कोई दोस्तों बहुत ही ज़्यादा नज़दीक का किसी व्यक्ति जो है वो आपसे अचानक से विदा हो गया, इस तरह की जो इमोशनल प्रॉब्लम आती है जिसमें अचानक व्यक्ति का बैलेंस गड़बड़ाने की संभावना अधिक रहती है, तो वहाँ पर भी जिनसेंग का मदर टिंचर दोस्तों बहुत प्रभावी साबित होता है। बहुत से ऐसे लोग रहते हैं ना जो थोड़ा बहुत काम करते हैं और मानसिक रूप से थका थका सा अनुभव करते हैं, थोड़ा बहुत पढ़ाई कर ली, मानसिक रूप से थक गए, तो वहां पर भी जिनसेंग का मदर टिंचर दोस्तों बहुत ही काम आता है। इसी प्रकार से फिजिकल वीकनेस को दूर करने में भी काम आता है। फिजिकल वीकनेस भी दोनों तरह की, एक तो संपूर्ण शरीर की फिजिकल वीकनेस, जैसे क्या होता है कई सारे लोग थोड़ा बहुत काम करते हैं बहुत ज़्यादा थक जाते हैं, इतने थक जाते हैं कि बिस्तर पर पड़े रहना पसंद करते हैं, हाथ पांव उठाना भी उन्हें गवारा नहीं होता, हाथ पांव हिलाने में भी बहुत ज़्यादा ऐसा लगता है बहुत मेहनत करना पड़ रही है, पैरालाइटिक वीकनेस जैसी कंडीशन हो जाती है कि जैसे ऐसे एकदम पैरालिसिस हो गया, इतनी कमजोरी आ गई है। तो इस प्रकार की वीकनेस को दूर करने के लिए भी दोस्तों यूज़ किया जाता है जिनसेंग का मदर टिंचर। प्रैक्टिकली बात करें दूसरे यूज़ की, तो जिनसेंग को दोस्तों हमने इरेक्टाइल डिस्फंक्शन के केस में भी बहुत ज़्यादा प्रभावी पाया है। ये चीज़ें बुक में दी गई है, परंतु जो प्रैक्टिकली हमें रिजल्ट मिले मैं केवल उनकी बात कर रहा हूँ। तो जब आप इरेक्टाइल डिस्फंक्शन के केसेस में आपकी होम्योपैथी की जो प्रचलित मेडिसिन है उस केस के लिए योहिम्बिनम, डामियाना, न्यूफल लूटियम, अश्वगंधा, एग्नस कैस्टस, एवेना सटाइवा, इन सब का यूज़ करते हैं और आपको यदि मन मुताबिक परिणाम नहीं मिलते हैं तो साथ में आप जिनसेंग का मदर टिंचर जरूर यूज़ कीजिए। जिनसेंग का मदर टिंचर देने से इरेक्टाइल डिस्फंक्शन की शिकायत में बहुत तेजी से रिलीफ मिलता है। जैसा मैंने आपको बताया कि ये बहुत सारे मिनरल्स और विटामिन का खजाना है, तो ये इरेक्टाइल डिस्फंक्शन में भी बहुत ज़्यादा काम करता है पॉजिटिव वे में। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो ये हमारा एक 45 डे का स्पेशल कोर्स होता है जिसमें 9 दवाइयों को मिलाया जाता है और ये कोर्स हम भारत के सभी जगह पर भेजते हैं, बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। तो इन 9 दवाइयों में दोस्तों हम एक जिनसेंग का मदर टिंचर भी मिलाते हैं और इसी तरह की कुछ और महंगी दवाइयों का यूज़ करते हैं। तो ये दोस्तों जो कोर्स होता है ये बहुत ज़्यादा प्रभावी हो जाता है। तो ये कोर्स यदि आप लेना चाहें तो नीचे लेके व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट करके आप मंगा सकते हैं। फिर से विषय पर आते हैं जो जिनसेंग के बारे में हम बात कर रहे थे। तो जैसा मैंने आपको बताया कि ये इरेक्टाइल डिस्फंक्शन की भी एक बहुत अच्छी मेडिसिन है। अगली बात करूं दोस्तों तो ये जो होती है इम्यूनो स्टिमुलेंट होती है, मतलब इम्यूनिटी को लेकर के मेडिसिन दो तरह का काम करती है, या तो इम्यूनिटी को सप्रेस करने का काम करेगी या इम्यूनिटी को बढ़ाने का, इम्यूनिटी को स्टिमुलेंट करने का काम करती है, जिसे इम्यूनिटी बूस्टर कहा जाता है। तो जब ये इम्यूनिटी बढ़ाने का काम करती है तो इसे दो तरीके से यूज कर सकते हैं। या तो आप अपने अंदर की इम्यूनिटी बढ़ाना चाहते हैं सर्दी खांसी या मौसमी बीमारियों से बचने के लिए, तो भी आप जिनसेंग का मदर टिंचर ले सकते हैं। या आप यदि किसी इन्फेक्शन से जल्दी ठीक होना चाहते हैं, क्यों? क्योंकि जब आपकी इम्यूनिटी बढ़ेगी तो जाहिर बात है आप इन्फेक्शन से जल्दी लड़ेंगे, जल्दी ठीक होंगे। तो आप इन्फेक्शन से लड़ने के लिए, उससे जल्दी ठीक होने के लिए भी दोस्तों आप जिनसेंग के मदर टिंचर को यूज कर सकते हैं। तो कोई इन्फेक्शन आपको ना हो इसके लिए भी, और कोई इन्फेक्शन आपको बार बार हो रहा हो या आप उससे बहुत जल्दी रिकवर होना चाहते हो तो भी जिनसेंग को इम्यूनिटी बढ़ाने के रूप में यूज कर सकते हैं। अगला यूज मैंने इसका देखा है कि इसे आप एक एंटी इन्फ्लेमेटरी की तरह यूज कर सकते हैं। ऐसी कई सारी बीमारियां होती हैं जिनमें इन्फ्लामेशन हो जाता है, जैसे एक कॉमन बीमारी हम ले लेते हैं रूमेटिड आर्थराइटिस ले लीजिए। तो इसमें क्या होता है, हाथ ये जोड़ जो होते हैं इसमें इन्फ्लामेशन हो जाता है, सूजन आ जाती है, दर्द होने लगता है, तो इस प्रकार के जोड़ों के दर्द में या कोई और इन्फ्लामेटरी डिसीज में राहत पाने के लिए भी आप जिनसेंग के मदर टिंचर का यूज़ कर सकते हैं। और जो दोस्तों इस पर शोध हुए हैं उसमें ये पाया गया, ये मैं आपको पुस्तक में लिखी बात बता रहा हूँ, जो शोध हुए और ये पाया गया है कि ये जो स्पाइन होती है उसके सबसे निचले हिस्से पे इसका बहुत ज़्यादा बेहतर प्रभाव देखने को मिलता है। तो आप पीठ दर्द यदि किसी को है, कमर दर्द है, लंबेगो है या साइटिका की शिकायत है तो वहां पर भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये तो लिखा पुस्तक में, इसको हमने प्रैक्टिकली यूज किया साइटिका के केसेस में, लंबेगो के केसेस में, तो वास्तव में अच्छे परिणाम देखने को मिले हैं। परंतु आपको साथ में उसके लिए जो स्पेसिफिक मेडिसिन होती है उसको जरूर यूज करना चाहिए। स्पेसिफिक का मतलब नियर टू स्पेसिफिक जो लक्षण के हिसाब से आ रही है। तो आप जिनसेंग का यूज करें लंबेगो में, साइटिका के केसेस में, साइटिका और लंबेगो की दूसरी मेडिसिन के साथ, तो भी आपको बेहतर, बहुत बेहतर परिणाम देखने को मिलेंगे। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों, तो इसमें एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज पाई जाती है, जैसा कि बुक्स में लिखा हुआ है। मतलब यदि कोई व्यक्ति कैंसर से लड़ रहा है तो उस लड़ाई को बेहतर बनाने के लिए या अधिक समय से इस बीमारी को अपने आप को हानि पहुंचाने से रोकने के लिए भी आप जो है जिनसेंग के मदर टिंचर का यूज कर सकते हैं। अब हमने डायरेक्टली तो इसलिए यूज नहीं किया है, परंतु चूंकि हमने इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए इसका use किया और इम्यूनिटी को बढ़ते हुए देखा है, तो हम इस बारे में श्योर है कि यदि एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज के रूप में कहीं का कोई व्यक्ति जो है यदि इसके इसको use करता है कैंसर जैसी बीमारी से लड़ने के लिए, तो ध्यान दीजिएगा कि आप जो दूसरी मेडिसिन आपकी एलोपैथी होम्योपैथी चल रही है उसके साथ आप जिनसेंग के मदर टिंचर को ले सकते हैं ताकि आपको बेहतर परिणाम देखने को मिले। अगला प्रयोग, जैसे मैंने आपको बात बताई कि ये इम्यूनिटी बढ़ा देता है, इन्फेक्शन से जल्दी ठीक होने में मदद करता है। तो बहुत सारे स्किन इन्फेक्शंस जो बार बार होते रहते हैं लो इम्यूनिटी के कारण, उनसे लड़ने में भी दोस्तों ये मदद करता है। जैसे बहुत सारे लोगों को पिंपल्स होते हैं, चलिए आपने ट्रीटमेंट दिया, पिंपल्स ठीक हो गया, पर फिर हो गए। यदि उसके पीछे कारण निकलता है, पेट भी साफ है, ब्लड भी साफ है, परंतु इम्यूनिटी लो है, जो थोड़ा बहुत इन्फेक्शन भी ये व्यक्ति पकड़ ले रहा है, तब आप जिनसेंग देंगे तो आप देखेंगे कि स्किन की बीमारियों से लड़ने में भी मदद कर रहा है। किसी को बार बार ईचिंग होने की शिकायत है तब भी दोस्तों ये बहुत अच्छा काम करता है। किसी को स्किन इन्फेक्शन से, जैसे फंगल इन्फेक्शन हो रहा है, सोराइसिस हो रहा है, ठीक हो जाता है, पर ठीक होने के बाद फिर हो जाता है। तो इस प्रकार से यदि रिटर्न बार बार हो रहा है लो इम्यूनिटी की वजह से, तो फिर जिनसेंग आप देंगे तो आपको बेहतर परिणाम मिलेंगे। और video की शुरुआत में जैसे मैंने आपको बताया था कि ये mental stress, mental trauma, emotional problem से लड़ने में मदद करता है, तो इसी प्रकार के दोस्तों सिम्टम्स देखने को मिलते हैं मीनोपास के दौरान एक महिला में। मीनोपास के दौरान क्या होते हैं, कुछ फिजिकल और कुछ मेंटल दोनों सिम्टम्स आते हैं। फिजिकल में देखें तो किसी व्यक्ति को बेचैनी बार बार होती है, घबराहट बार बार होती है, पूरे शरीर में ऐसा लगता है जैसे गर्मी की लहरें दौड़ रही है, हाथ पाँव में बहुत ज़्यादा जलन पड़ने लगती है। और यदि मेंटली देखें तो व्यक्ति को चिंता ज़्यादा होती है, घबराहट ज़्यादा होती है और बार बार नेगेटिव विचार आते हैं, और जो दोस्तों मूड जो है वो बदलता रहता है, मूड स्विंग होने लगते हैं ना, कभी घबराहट होना, कभी गुस्सा आना, कभी एकदम से गुस्सा कम हो जाना, तो इस प्रकार की सभी समस्याओं में आप दोस्तों यूज़ कर सकते हैं जिनसेंग का। और चूंकि मेनोपॉज के दौरान महिला जो है बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में भी आ जाती है, इन सब सिम्टम्स को लेकर मन में तरह तरह के विचार चलते हैं, कोई बीमारी तो नहीं हो गई है, क्या हो गया, बहुत थकावट भरी रहती है, तो इन सभी सिम्टम से लड़ने में मदद करता है जिनसेंग। तो मीनोपॉज के दौरान भी हमने इसे प्रैक्टिकल में दूसरी मीनोपॉज की जो मेडिसिन होती है उसके साथ साथ यूज़ किया और नो डाउट बहुत ही बेहतर परिणाम मिलते हैं। तो इस प्रकार से आप जिनसेंग को प्रैक्टिकली मैंने आपको बताया कि हम कहाँ कहाँ use कर सकते हैं, और थ्योरेटिकली यदि आप देखेंगे तो बुक में इसके लिए बहुत सारी जगह लिखी है। आप एक प्रकार से ये समझ लीजिए कि जैसे हम एक टॉनिक को किसी स्वस्थ व्यक्ति को भी दे सकते हैं, किसी बीमार व्यक्ति को भी दे सकते हैं, उसी प्रकार से जिनसेंग का भी यूज कर सकते हैं। इसकी कुछ मेडिसिन भी आ गई है वन एक्स पोटेंसी में, टेबलेट फॉर्म में, मदर टिंचर से बनी हुई, आप चाहें तो वो भी use कर सकते हैं, पर मदर टिंचर का आपको बहुत बेहतर परिणाम देखने को मिलेगा। तो दोस्तों उम्मीद करूंगा जिनसेंग पर बना हुआ ये video आपको जरूर पसंद आएगा। यदि पसंद आए तो प्लीज़ video को लाइक जरूर कीजिएगा। इसी प्रकार के ज्ञानवर्धक video देखने के लिए हमारी चैनल से जुड़े रहिएगा। नीचे कुछ व्हाट्सएप नंबर चल रहे हैं जो हमारे हैं, आ, कॉल तो इस पर अलाउ नहीं है, आप व्हाट्सअप करके अपनी बीमारियों के लिए जो भी मेडिसिन हम देते हैं उसे अपने ऑर्डर पर, अपने एड्रेस पर ऑर्डर दे करके बुला सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।